Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर एक कंप्लीट न्यूज़पेपर एनालिसिस करते हैं, UPSC PRELIMS और MAINS के बेसिस पे हर एक कंप्लीट न्यूज़ को डिस्कस करते हैं। मंडे टू फ्राइडे एक आंसर राइटिंग की जाती है, साथ साथ में जो भी हमारे नोट्स रहते हैं, राइट, जो भी हमारे नोट्स हैं उन सबको जो हाईलाइटेड पीडीएफ वर्जन होता है उन सबको नोट्स के फॉर्म में डिटेल डिस्कशन करते हैं। पहला सेक्शन रहता है, देखिए पूरी जो न्यूज़पेपर में जो ग्रीन से हाईलाइट किया होगा वो टर्म होगा जो हमें जानना है, जो येलो से होगा वो कॉन्टेक्स्ट होगा और जो रेड से होगा वो आर्गूमेंट होंगे, मतलब नेगेटिव पॉइंट होता है ना। UPSC MAINS में आपको एक पॉजिटिव पॉइंट डालने होते हैं, एक नेगेटिव पॉइंट डालने होते हैं। ओके, बात करते हैं तेईस december के जो नोट्स हैं वो कौन-कौन से हैं, उनको डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए सबसे पहला अगर नोट्स के बारे में बात करूं, twenty third November UPSC MAINS question का है। आ, ये पूरा जो नोट्स हैं the Hindu में भी आए हुए थे, इंडियन एक्सप्रेस में भी आए हुए थे। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन आता है वो UPSC MAINS का आता है। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, account for the significance of permanent seat at UNSC to India, right. Question कैसा आएगा कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में भारत की परमानेंट सीट को लेकर सिग्निफिकेंस क्या है और भारत कौन-कौन से कदम उठा रहा है, ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है। This type of question asked by UPSC in previous year. तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा यही हो गया, ये आपको टॉपिक याद रखना है। ये हमने एक साल पहले तेईस नवंबर को भी किया था, यही सिमिलर क्वेश्चन। फिर दूसरा डीआरडीओ की जब भी बात आती है तो यहाँ पर एक आ, मिसाइल का नाम आता है अग्नि पी, यानी कि अग्नि प्राइम मिसाइल, इसके बारे में डिस्कस कर लेंगे और अग्नि सीरीज के जितनी भी मिसाइल्स होंगी उसको डिटेल में डिस्कस कर लेंगे। उसके बाद है हमेशा इंडिया और श्रीलंका की अभी मेजर इशू चल रहे हैं फिशरमैन से रिलेटेड, मछुआरों से रिलेटेड। तो इंडिया और श्रीलंका के बीच में दो टॉपिक आपको हमेशा याद रखने हैं कि इंडिया और श्रीलंका जब भी आएगा आपको दो चीज़ें याद रखनी है। एक है श्रीलंका का थर्टीन्थ अमेंडमेंट एक्ट, जिसके बेसिस पे वो अपने जो तमिलियंस हैं, श्रीलंका के तमिलियंस हैं माइनॉरिटी में, उनको और ज़्यादा ऑटोनॉमी देंगे। और दूसरा जो श्रीलंका में तमिलियंस हैं, जो हालांकि एक तरह से भारत से ही गए हैं तमिलनाडु के, उनके क्या-क्या इश्यू हैं, ठीक है, जो कि अभी भारत सरकार चाहेगी या तमिलनाडु की सरकार चाहेगी कि उनको सॉल्व करना। दूसरा आपको देखिए सबसे ज़्यादा एडवांस हमारे साथ अब नई टीम जुड़ चुकी है, नए मेंबर जुड़ चुके हैं। गारंटेड 60 बैच की नए एक हम सीरीज शुरू करने वाले हैं, जिसमें ऑलरेडी जितने भी लाइव क्लासेस हैं वो आपको प्रीवियस मिलेंगी। हम दूसरा बैच भी, क्योंकि अब हमारे साथ 18 मेंबर करने वाले हैं काम नए वर्ष से, जिनको पूरा UPSC का एक्सपीरियंस है। देखिए आज ही हमने डिटेल में जितने भी december के डेट वाइज नोट्स हैं वो हमने शेयर कर दिए हैं, दो december, तीन december, बाईस december, मीन्स ये सीक्वेंस वाइज है। मतलब december की अगर किसी के the Hindu के नोट्स छूटे हैं तो आप कोई भी प्लान लेके इन नोट्स को एक्सेस कर पाएंगे। देखिए विदाउट मूविंग फर्दर आपको टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, mobile application, PR publication download करनी है। अब देखिए यहाँ पर हमारे UPSC complete package guaranteed 60 batch, पिछले साल हमारे सत्रह सिलेक्शन हुए थे सिर्फ UPSC PRELIMS में, क्योंकि वो सिर्फ PRELIMS का बैच था। उसके लिए इंटरव्यू वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें करंट अफेयर करवाएंगे जाएंगे, पांच जीएस के सब्जेक्ट। आप दिए गए नंबरों पर कॉल कर सकते हैं। पच्चीस december से फर्स्ट जनवरी तक हैवी डिस्काउंट है, आप कोई भी प्राइस ले सकते हैं। जो डेली के बेसिस पर अभी मैं नोट्स शो कर रहा था वही अर्ली प्लान में ज्वाइन कर सकते हैं फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़, बट इसका जो प्राइस है वो कम होने वाला है पच्चीस december से एक जनवरी के बीच में। अर्ली बर्ड सेल है, यानी कि जो पहले एक्सेस करेगा उसको जो है डिस्काउंट मिलेगा। ना लेना कैसे है, बहुत सिंपल है, दिए गए नंबर पर Google pay phone पे करना है, जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है। हम कल से ऑल्टरनेट नंबर भी प्रोवाइड करेंगे, अगर इस नंबर पर कॉल कभी नेटवर्क की वजह से नहीं लगता तो दूसरे नंबर दूसरे टीम मेंबर्स के भी आपको मिल जाएंगे। नाउ सबसे पहले बात करते हैं heated winter session concludes a day early, यानी कि विंटर सेशन हमारा खत्म हो चुका है। और इस बार बात करूं विंटर सेशन की, देखिए सेशन का कहने का मतलब क्या होता है, जब भी मैं पार्लियामेंट की बात करता हूं तो तीन सेशन होते हैं, budget session, winter session, monsoon session, या बजट, मानसून और विंटर सेशन, जैसे बी एम डब्ल्यू आप करके याद कर सकते हैं। देखिए बहुत बार ये बोला जाता है कि प्रोडक्टिविटी कितनी रही, मतलब कितना किसी एक कानून में डिबेट हुआ, राइट। लोकसभा की प्रोडक्टिविटी बयासी प्रतिशत रही, राज्यसभा की प्रोडक्टिविटी अड़तालीस परसेंट रही, और टोटल सेशन तेरह बिल पास हुए, जिसमें बारह इंट्रोड्यूस हुए लोकसभा में, एक इंट्रोड्यूस हुआ आपका राज्यसभा में। उसके बाद बिल जाते हैं पार्लियामेंट्री स्क्रूटनी के लिए और बिल लाए जाते हैं। इस तरह से कुछ सांसद बैठे रहते हैं। नाउ कौन कौन से बिल विंटर सेशन के दौरान पास हुए हैं इस बार, कौन सा? Farm laws repeal bill 2021, dam safety bill, assisted reproductive technology, surrogacy, national institute of pharmaceuticals, high court, supreme court, Delhi special, central vigilance commission, narcotics drug, election laws. अब बात यह आती है कि हमें कौन से ऐसे ग्यारह लॉ हैं जो पास हो चुके हैं विंटर सेशन में, उनको ज़्यादा प्रायोरिटी देनी है। एक है दूसरा नंबर का डैम सेफ्टी बिल, इसको लिख लो, नोट कर लो। अब इसके रिगार्डिंग UPSC 2022 जो 5 जून को होगा उस पर क्वेश्चन आएगा ही आएगा। सेकंड है असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी, ठीक है, ये बिल आएगा। तीसरा है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन और चौथा है नारकोटिक्स। नाउ है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन, तो ये मैंने प्रायोरिटी बता दी, डैम सेफ्टी, A R T, right, उसके बाद है सी वी सी और N D P S act. ये चार आपको प्रायोरिटी लिखनी है। तो इस पर्टिकुलर न्यूज़ से हम पूरा सेशन में सिर्फ चार बिल को ज़्यादा तवज्जो देंगे। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की सैलरी और कंडीशन के बेसिस पर आपको उतना डीप नहीं पूछा जाएगा। जो मेजर कॉमन इंटरेस्ट होते हैं, दूसरा, तीसरा, सीवीसी और एनडीपीएस, इनको आपको टॉप प्रायोरिटी में रखना है। इस हम पर्टिकुलर न्यूज़ से यही एक्सट्रैक्ट करेंगे। चलिए बात करते हैं सेकंड न्यूज़ की। United Nation Security Council adopts resolution to ease Afghan assistance. United Nation Security Council Wednesday को क्या हुआ, उन्होंने पास किया एक रिजोल्यूशन जिसमें बोला कि जो सैंक्शंस हैं तालिबान पे वो कम किए जाएंगे और ये भी इंश्योर किया जा रहा है कि जो ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस चल रहा है अफगानिस्तान में उसको दूर किया जाए। साथ ही साथ the resolution put forward by the US, US ने निकाला, passed after the security member including veto wielding जैसे China, Russia had objection to a draft version that was circulated earlier this week. पहले उन्होंने वो किया था, बट इसमें अब ह्यूमैनिटेरियन मतलब तालिबान पे उतने सैंक्शन नहीं लगा रहे क्योंकि ऑलरेडी इतने सैंक्शन लग चुके हैं, वो सिर्फ ड्रग्स बेच के फुलफिल कर रहे हैं, अपना रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं। और इकोनॉमिक क्राइसिस भी आप कह सकते हो कि अफगानिस्तान में आ चुका है। कोई भी अफगानिस्तान में नहीं चाहेगा कोई अपना फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ सेटअप करना। बट क्वेश्चन ये आता है यूएनएससी में जब भी मैं बात करता हूँ परमानेंट सीट की, ये देखो जिनके पास वीटो पावर है, वीटो पावर मतलब अगर कोई रिजोल्यूशन पास कर रहा है, अगर रशिया, देखो पांच मेंबर हैं, पी फाइव आप बताना परमानेंट फाइव कौन कौन से मेंबर हैं कमेंट बॉक्स में। आज से हम नई शुरुआत करने वाले हैं, नए नए आपको इंगेज रहना है, कमेंट बॉक्स में बताना। और ब्लॉग शुरू होने वाले हैं हमारे दो तीन दिन से, वो पर्टिकुलर आपको व्हाट्सएप में, टेलीग्राम में मिल जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग चीज़ है, हम कैसे काम कर रहे हैं, हमने एक नया ऑफिस सेटअप किया है, तब थोड़ा सा डिले हो रहा है, बाकी दो तीन दिन का टाइम है, ऑफिस सेटअप हो चुका है हर चीज़। उसके बाद आपको यहाँ पर किस कंडीशन में और किस जगह पर हम वीडियो बनाते हैं वो सब मिलेगा, राइट। नाउ जब भी मैं 23 नवंबर की बात करता हूँ, ये करंट टॉपिक के बेसिस पर वही है कि भारत के लिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की परमानेंट मेंबरशिप कितनी ज़्यादा महत्वपूर्ण है और भारत उसके लिए क्या कर रहा है, 250 शब्दों में बात करनी है, ठीक है। ऐसा एक साल पहले ऑलरेडी कर चुके हैं। तो आज का जो क्वेश्चन है यही रहेगा, आपको इसके आंसर देने हैं। और आप कहोगे क्या सिर्फ सर आप क्वेश्चन दोगे? नहीं, जो हमारे पेड मेंबर होते हैं उनको हम लिंक भी देते हैं कि किस लिंक से आप रेफर कर सकते हो, क्या-क्या महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। बस आपको उसी चीज़ को जो देख के आंसर राइटिंग के फॉर्मेट में लिखना पड़ता है। नाउ बात करते हैं म्यांमार में। म्यांमार में चल रहा है एक फरवरी से मिलिट्री कूप। इंडिया ने अभी एक मिलियन डोजेज दी हैं म्यांमार को कंट्री की पेंडेमिक कंडीशन को देखते हुए। इसके साथ साथ म्यांमार पहली कंट्री उन देशों में से है, बांग्लादेश, भूटान, नेपाल के साथ जिनको रिसीव हुई है कोविशील्ड वैक्सीन, कहाँ से? सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से। तो भारत ये भी इंश्योर करना चाहिए भारत को। देखिए जब भारत में खुद कोरोना बढ़ रहा था तो भारत वैक्सीन नहीं दे पा रहा था, तो इस वजह से म्यांमार, बांग्लादेश जो नेबरिंग कंट्रीज़ हैं भारत की, वो किसकी ओर टिल्ट हुई? चाइना की, जो कि भारत के लिए अपने आप में वो सही नहीं है। नाउ नेक्स्ट हम न्यूज़ बात करते हैं, India army induct indigenously built A E R V, इसका मतलब आर्मर्ड इंजीनियर रिकॉनिसेंस व्हीकल। ये क्या बना रही है? खुद डीआरडीओ बना रही है, manufactured by the Pune unit of Bharat Electronics Limited, यानी कि बी ई एल, राइट। और ये कहाँ हो रहे हैं? 90% इसका जो कंटेंट है वो भारत। देखिए बात करते हैं आपसे डायरेक्टली, ये तो नहीं पूछा जाएगा बट ये भी आएगा कि जो ए ई आर वी व्हीकल्स हैं वो किस दो बॉडी के द्वारा बनाए जा रहे हैं, D R D O plus B E L, ठीक है, D R D O plus B E L इसको बना देती है। बात करते हैं अब खुद 90% जो कंटेंट है इंडिजीनियस है, तो मेन मेक इन इंडिया का जो इनिशिएटिव है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से प्रमोट हो रहा है। बट जब भी डीआरडीओ की बात आती है, आप सबको कमेंट बॉक्स में बताना है डीआरडीओ कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आता है, और कल से आपको न्यूज़पेपर बहुत ज़्यादा जल्दी भी मिलने वाला है। बट डीआरडीओ काम कर रही है एक अग्नि क्लास की मिसाइल पे है, जो integrated guided missile development programme के अंदर आता है, अग्नि पी। ये एक नई जनरेशन की मिसाइल है और जनरली इसमें कैंस्टराइज्ड मिसाइल है जिसकी कैपेबिलिटी 1000 से 2000 किलोमीटर है। कैंस्टराइजेशन का मतलब क्या होता है कि जो एक्यूरेसी है, जो लॉन्च टाइम है वो जल्दी हो जाता है, स्टोरेज ज़्यादा हो जाता है। अग्नि क्लास की कुछ मिसाइल हैं, अग्नि वन, अग्नि टू, अग्नि थ्री, अग्नि फोर, अग्नि फाइव। और इसी के साथ साथ जो पांच मिसाइल हैं उनका मैंने ट्रिक बताया था जो आई जी एम पी के अंदर बनाई जा रही हैं। आपके लिए ट्रिक है पटना, ठीक है, ट्रिक क्या है? पटना। पी से का मतलब है पृथ्वी, आ, ए से मतलब है अग्नि, टी से मतलब त्रिशूल, एन से मतलब नाग, ए से मतलब आकाश। अब आपको बस यही चार याद रखनी है कि सरफेस टू सरफेस कौन सी है, सरफेस टू एयर कौन सी है, एयर टू एयर कौन सी है, राइट। उसके साथ साथ न्यूक्लियर ट्राइड मतलब हम मरीन से, लैंड से, एयर से, इन सबसे जो है लॉन्च कर सकते हैं, उसी को कहते हैं न्यूक्लियर ट्राइड, राइट।
अब बात करते हैं आज के EDITORIAL की। सबसे पहला EDITORIAL वही कोरोना से रिलेटेड है, Omicron virus, India must ensure more availability of beds, medicine and vaccine. India ने रिपोर्ट किए हैं 200 cases highly infected Omicron variant के। ओमिक्रॉन जो वेरिएंट है वो साउथ अफ्रीका से आपको सबसे पहले आइडेंटिफाई देखने को मिला, right. It said that Omicron was at least 3 times more transmissible, मतलब ओमिक्रॉन जो वेरिएंट है वो 3 गुना तेज़ी से फैलता है या उसकी, अ, जो रेशियो होता है, ठीक है, अ, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में फैलने में वो 3 गुना ज़्यादा है। It also underline two specific parameter which states have to be vigilant about, a test positivity of 10% और बेड ऑक्यूपेंसी क्रॉसिंग 40%। अब यहाँ पर कुछ डेटा है जो आपको उतना ज़्यादा, अ, डिटेल में जानने की ज़रूरत नहीं है। Maharashtra and Delhi have reported the highest number of cases, uh, followed by Telangana, Karnataka, Rajasthan, Kerala and Gujarat. India का डेली काउंट, अ, कम है, राइट, बट फिर भी दूसरी कंट्री के बेसिस पर ज़्यादा है। नाउ बात करते हैं सेकंड न्यूज़ की। सेकंड न्यूज़ हमेशा इंडिया और श्रीलंका के बारे में जब भी आती है वो फिशरमैन से रिलेटेड आती है, right. Uh, the arrest of 68 Tamil Nadu fishermen by the Sri Lankan authorities between December 18 and 20 and the impounding of 10 boats for poaching in territorial water. अब हुआ क्या, देखिए इंडिया और श्रीलंका जब भी आप मैप देखते हो तो दोनों ये सोचते हैं कि इनका इंटरनेशनल वाटर ये है और दोनों का ही इंटरनेशनल वाटर वायलेट हो जाता है। अब इसमें क्या है, 68 से ज़्यादा मछुआरों को श्रीलंका की नेवी ने अरेस्ट कर लिया, अपने जेल में रखा हुआ है। ऐसा ही पर्टिकुलर तमिलनाडु ने भी क्या किया है। अब देखो होता क्यों है, श्रीलंका के जो नेवी है वो क्यों पकड़ रही है भारतीय मछुआरों को, क्योंकि वो लोग यूज़ करते हैं बॉटम ट्राउलिंग। बॉटम ट्राउलिंग एक ऐसा जाल होता है जो बहुत ज़्यादा डीप जाता है और देखो बड़ी मछलियों को तो वो पकड़ता है, उसके साथ साथ छोटी मछलियों को भी वो पकड़ता है। यानी कि एक इनिशियल का जो इकोसिस्टम होता है जहाँ से डेवलप होगा मछलियों के लिए और इवन बाद में मछुआरों को भी फ़ायदा होगा, तो भारतीय मछुआरे उस बॉटम ट्राउलिंग का यूज़ करते हैं। तो इंडिया, अ, श्रीलंका वाले कहते हैं कि ये यूज़ मत करो। तो इसके चलते हुए सबको पता है environment का तो लॉस हो रहा है, बट तमिलनाडु की सरकार ने एम के स्टालिन जो चीफ मिनिस्टर हैं वहाँ के, उन्होंने ये बोला है external affair minister S Jaishankar साहब से कि हम क्या करेंगे, अपने मछुआरों को बॉटम ट्राउलिंग के अलावा दूसरी जो है, अ, वो, वो देंगे। नाउ बात करते हैं जनवरी 2021 से 4 fisherman from Ramanathapuram district lost their life after their vessel collided with Sri Lankan naval craft. There was a similar case in October in which a fisherman died. अब सबसे बड़ा मुद्दा यही है यार, ह्यूमैनिटेरियन एंड लाइवलीहुड इश्यू चल रहा है। Bottom trawlers by the Tamil Nadu fisherman, a practice opposed in Sri Lanka northern province on the ground that trawling damages the marine ecosystem, right. अब बात करते हैं 1600 crore scheme of replacing 3 years 2000 bottom trawlers with deep sea fishing boat equipped with long lines and gill nets. अब तो पर्टिकुलर यहीं पर है, इंडिया और श्रीलंका के बेसिस पर हमें यही इशू सुलझाना है। क्या भारत इसके लिए कुछ कर रहा है? अगर आ, इंडिया के जो मछुआरे बॉटम ट्रावलर्स का यूज़ नहीं करेंगे तो मे बी ये इंसिडेंट ना हो। तो भारत सरकार ने एक स्कीम चलाई है, प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना। The government must increase their share of subsidy. They should be motivate the fishermen to adopt sea cage farming and sea ocean ranching, which were all covered under the Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana. Now बात करते हैं as a regional leader not a victim of circumstance. ये पूरा जो आर्टिकल है वही घिसी पिटी हुई चीज़ें लिखी हैं जो चल रही हैं अभी। देखिए अभी क्या हुआ इंडियन ओशन कॉन्फ्रेंस में, ये आर्टिकल तब भी लिखे जाते हैं कोई जो हमारे मिनिस्टर अगर स्पीच देते हैं, उनका मेजर कहना है कि यार यूनाइटेड नेशन अपनी पावर बढ़ा रहा है, चाइना डोमिनेंस दिखा रहा है, अफगानिस्तान से अमेरिका ने पुल आउट किया, फिर पेंडेमिक चला, तो यहाँ पर उन्हीं बड़े बड़े वर्ल्ड के जो मेजर इशू हैं उनको कवर किया गया है। जैसे अफगानिस्तान, अफगानिस्तान में किसका कंट्रोल है अभी? तालिबान का। तो आप सिर्फ इंडिया के इम्पैक्ट लगाइए कि इंडिया को क्या इनडायरेक्टली इम्पैक्ट होगा और डायरेक्टली इम्पैक्ट होगा। टेररिस्ट, स्ट्रेटेजिक लोकेशन, एनर्जी, ये सब पूरा होता है। भारत का बहुत सारे आ, सलमा डैम है, सहतूत डैम है, वो अफगानिस्तान में चल रहे हैं, right. Dealing with China, China के साथ कैसे डील करना है। The next big challenge India has faced in from China aggression. Line of actual control में गलवान वैली में कितने हमारे जवान शहीद हुए, ये अभी चाइना के साथ मेजर डोमिनेंस चल रहा है। साथ साथ न्यू दिल्ली को सिर्फ भारत चाइना को ही काउंटर नहीं करना है, बल्कि बीजिंग की जो इन्फ्लुएंस हैं वो भी रोकनी है। साथ ही साथ चाइना के जितने भी मेजर इशू चल रहे हैं उनको ग्लोबल प्लेटफॉर्म में भारत को उठाना पड़ेगा। जैसे कैसे, किसकी बात कर रहा हूँ, जैसे उग्यूर मुस्लिम हैं, जो माइनॉरिटी मुस्लिम है, उन पर अभी एक्सप्लॉयटेशन कर रही है चाइना, तो इस मुद्दे को भी उठाना चाहिए भारत ने यूनाइटेड नेशन के प्लेटफॉर्म में। अब जो एक हमारी न्यूज़ आती है, why the electoral reform bill is a problem, क्यों ये एक प्रॉब्लम है, ये यहाँ पर पूछा जा रहा है। देखिए Aadhaar card right to privacy के अंदर आता है, तो आधार कार्ड इसमें देखिए एक प्रोविज़न है वॉलंटरली, जब ये लिंक हो जाएगा तब हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि लगातार चार दिन से तो हम इस पर एक आंसर राइटिंग भी दे चुके हैं ये भी, पर मैं मेजर कॉन्टेक्स्ट बता देता हूँ क्या है इसमें। वोटर आईडी को, ठीक है, वोटर आईडी को किससे लिंक करने की बात कर रहे हैं, आधार से। इसके पीछे का कारण क्या है, बहुत सिंपल सी बात है। जब दो आ, बहुत बार एक ही बंदा क्या करता है, अलग अलग कॉन्स्टिट्यूंसीज में क्या करता है, वोट डाल देता है। तो इसके लिए अगर वोटर आईडी और आधार कार्ड एक साथ मिक्स हो जाए, आधार कार्ड अटैच हो जाए, लिंक हो जाए, तो इससे क्या होगा, हमारा आ, बोगस जो सीट हैं, जो भी बहुत मल्टीपल आपके कोई भी वोट डालने जाता है, ऐसा नहीं होगा। हालांकि इसमें एक पी क्लॉज भी है, सफिशिएंट क्लॉज, मतलब जो आधार कार्ड देना चाहिए वो देगा, नहीं तो नहीं भी दे सकता, मैंडेटरी नहीं है क्योंकि राइट टू प्राइवेसी के अंदर आता है। ओके, उसके बाद आता है ओपेट पेज से, आपको ये आर्टिकल नहीं पढ़ना, आपको ये आर्टिकल नहीं पढ़ना। अब देखा, एक सिर्फ एक आर्टिकल कौन सा बचा, वो है ट्राइबल पीपल का। अब जनरली बात करूं कि ट्राइबल पीपल के लिए भारत सरकार ने बहुत सारी स्कीम्स तो लाई हैं, बट वो सभी जगह इम्प्लीमेंट अभी नहीं हो रही है, अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं हो रही है। जैसे बहुत सारे फॉरेस्ट राइट एक्ट है। अब देखिए कौन कौन सी चीज़ें हैं, मैं पॉइंट वाइज बताऊंगा ताकि कभी भी ऐसा क्वेश्चन आए तो EDITORIAL में से आप ऐसे पॉइंट निकालना सीखोगे तब हो पाएगा, नहीं तो पूरा EDITORIAL तो पंद्रह सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार। नाउ कुछ जो पॉइंट हैं, जैसे सबसे पहला देखिए पॉइंट हमें याद करना है, पुअर अवेयरनेस लेवल है। ट्राइबल आदिवासियों में अभी अपने अधिकार जो सरकार उनके लिए स्कीम चलाती है उनके बारे में खुद उनको नहीं पता है, पहला। दूसरा, बहुत सारी जो एनजीओ हैं इस एरिया में बहुत कम काम करती हैं। बहुत बार क्या होता है, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन को ट्राइबल जो पीपल्स हैं उनको अवेयर करवाना चाहिए। जैसे छत्तीसगढ़ में बहुत ज़्यादा नक्सल्स हैं तो एनजीओ कोई काम करना चाहती नहीं है। तीसरा पॉइंट जो मनरेगा है, फूड सिक्योरिटी एक्ट है, इनके बारे में पता है नहीं उनको कि कितना चावल मिल रहा है, कितना राशन मिल रहा है, राइट। इससे क्वालिटी ऑफ फॉरेस्ट प्रोड्यूस भी डिक्लाइन हो रही है। उसका, उसके साथ साथ फॉरेस्ट राइट एक्ट में बहुत सारे प्रोविज़न हमने आदिवासी लोगों के लिए भी करने चाहिए, क्योंकि उनका मेजर खाना तो वहीं से आता है, राइट। रेन पर डिपेंडेंट हैं, ये सब चीज़ें यहाँ पर मेंशन की गई हैं। तो एट द एंड पैसा को हमने बढ़ाना चाहिए। पैसा मतलब ऐसी ग्राम पंचायत जो ट्राइबल एरियाज़ में आती है उसे पैसा कहते हैं, मतलब panchayat extension to scheduled areas 1996। तो ये कंप्लीट एनालिसिस हमारा हो चुका है। जब भी ट्राइबल अफेयर की बात आती है तो ये पॉइंट आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। नाउ बात करते हैं वर्ल्ड लेवल की। China endorse Hong Kong election, Hong Kong में इलेक्शन हुए। अब देखिए ऑफिशियली तो हांगकांग पे चाइना कब्जा करना चाहता है, बट वही है, चाइना डोमिनेंस दिखा रहा है साउथ चाइना सी में। ऑफिशियली तो ये बोलता है कि हम डेमोक्रेसी को प्रमोट करते हैं, बट ये कम्युनिस्ट पार्टी है, राइट। ईरान, ईरान के चलते हुए इसराइल के पीएम ने मिले यूएस के national security adviser over Iran. अब इसराइल के पीएम मिल रहे हैं यूएस से। अब बात करते हैं ईरान में, ईरान क्या कर रहा है, न्यूक्लियर वेपन बना रहा है, राइट। ईरान क्या कर रहा है, न्यूक्लियर वेपन बना रहा है। तो यूएसए अभी सैंक्शन लगा देता है। यूएसए कहता है कि हम आप पर सैंक्शन लगा देंगे, ईरान कंटिन्यू करता है। अभी ईरान यही चाह रहा है कि उससे सबसे पहले सैंक्शन हटा लिए जाएं, तब वो न्यूक्लियर वेपन या न्यूक्लियर बॉम्ब बनाना बंद करें। चाइना में धीरे धीरे कोविड के केसेस बढ़ रहे हैं। तेरह मिलियन लोगों पर लॉकडाउन का रेस्ट्रिक्शन लगा दिया गया है। बहुत सारी एरिया को जीरो कोविड कैटेगरी के अंदर भी डाल दिया गया है और बहुत सारी कैटेगरी को रेड अलर्ट एरिया में भी डाला गया है। बिजनेस न्यूज़ में हमारा कुछ काम का है नहीं, रीजनल न्यूज़ है। यहाँ पर सेबी आता है, सेबी का एक्ट आया था 1992 में। आप स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो उनको रेगुलेट करने का काम कौन करता है, सेबी। तो ये सब चीज़ें हमारी डिटेल में डिस्कस हो चुकी है। देखते हैं नोट्स में और क्या-क्या है। एक इशू है हमारा श्रीलंका में जो तमिलियंस हैं, भारत के तमिलियंस, उनका इशू क्या है। बहुत सिंपल सी बात है।
देखो, एक स्टोरी मैं एक मिनट में एक्सप्लेन करता हूँ। जब भारत से आज़ाद होने से पहले जब ब्रिटेन गवर्नमेंट का पूरा राज था तो वो इंडियन तमिल्स को लाए, श्रीलंका के नॉर्थ में बसा दिया। बड़ी बड़ी पोस्ट में उनको पढ़ाया अपनी सहूलियत के लिए, सहूलियत के लिए, राइट। और उसके बेसिस पर क्या होगा, सभी अब जो माइनॉरिटी है, जो तमिलियंस हैं वो माइनॉरिटीज़ हैं। श्रीलंका में आती है बुद्धिस्ट कम्युनिटी, सिन्हला कम्युनिटी। अब हमेशा हिंदू मुस्लिम का दंगा ही नहीं होता, हर जगह जहाँ मेजोरिटी और माइनॉरिटी है उनके बीच में डिस्प्यूट रहते हैं। तो यहाँ बुद्ध कम्युनिटी, आप सोचते होंगे बुद्ध कम्युनिटी बहुत ज़्यादा शांत होगी, नहीं, बहुत ज़्यादा सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन, बहुत ज़्यादा तमिलियंस को यहाँ पर दबाने की कोशिश की जा रही है मेजोरिटी सिन्हला कम्युनिटी के द्वारा। अब इसमें यहाँ के लोग क्या कहते हैं, अब यहाँ पर से लिया है ब्रिटेन वाले, D M S D M के पोस्ट में यही है, बड़ी बड़ी पोस्ट में यही है। अब बुद्धिस्ट कम्युनिटी वाले चाहेंगे कि इनके बच्चों को अब स्कूल ना जाने दिया जाए, मतलब ये हम ऊपर वाली पोस्ट में, बहुत सारी पोस्ट तो इनको बोला ही गया नहीं है कि जो तमिलियंस हैं उसके लिए खड़े भी उठ सकते हैं। अब ये बोलते हैं कि हम आपको नागरिकता नहीं देंगे, पहला इश्यू, ठीक है। उसके साथ डिस्क्रिमिनेशन करते हैं भाषा के आधार पर, धर्म के आधार पर, ठीक है। फिर ऐसे ही जो लिट्टे ग्रुप है, अब जो तमिलियंस हैं जो अपने हक के लिए लड़ते हैं उन्होंने हथियार उठा ले, और वही ग्रुप अभी क्या कहलाता है, लिट्टे ग्रुप कहलाता है। तो आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। बाकी 25 december से यानी कि परसों से सबसे हैवी डिस्काउंट सेल है, मैं आपको कल उसको बता दूंगा, जो थंबनेल है वो शो कर दूंगा कौन-कौन से प्लान्स, अलग-अलग प्लान, एनसीईआरटी नोट्स अलग, पीडीएफ नोट्स अलग, वीडियो नोट्स अलग, जो अपने बेसिस पे लेना चाहिए वो ले सकता है। 25 december से 1 जनवरी तक है अर्ली बर्ड सेल। और सबसे बड़ी बात, गारंटेड 60 बैच के लिए 60 सीट फिर से वैक्यूम क्रिएट हो चुका है, क्योंकि हम सिर्फ 2 बैच चलाएंगे, यानी कि इस वर्ष हम सिर्फ 120 लोगों को पढ़ाएंगे। ऐसा क्यों? पहले हम 60 स्टूडेंट को पढ़ाने वाले थे, नाउ अब हमारे साथ जुड़ चुकी है 18 मेंबर की टीम जो अलग-अलग आपके लिए कंटेंट क्रिएट करेगी। मैं geography जो बेस्ड एमसीक्यू है वो फ्रेम करेगी। टेस्ट सीरीज भी अब आपको पूरी यहाँ पर सब्जेक्ट वाइज पूरी मिलने वाली है, पूरे नोट्स। आपको क्या करना है, बहुत सारे हम नंबर प्रोवाइड करेंगे, 7505134891, इस नंबर को हमेशा सेव करना है, व्हाट्सएप में मैसेज करना, अपने प्लान्स के बारे में जानना है, आप कॉल कर सकते हैं। हम कल एक एक्स्ट्रा एडिशनल नंबर भी देंगे अपने मेंबर्स के, जिनके थ्रू आप हमसे बात कर सकते हैं। Thank you, have a nice day.